Good morning friends, welcome to the channel Incredible Success. आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे अक्टूबर मंथ्स के monthly current affairs. Current affair सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। एसएससी, Banking, रेलवे एग्जाम्स या कोई भी स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम हो, सभी के लिए करंट अफेयर बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए और सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रतिष्ठित SDG special humanitarian action award से सम्मानित किया गया है? आंसर होगा सोनू सूद। इन्होंने जिस तरह से माइग्रेंट वर्कर्स की मदद की, उसके लिए इन्हें यह अवार्ड दिया जा रहा है। इसके साथ ही आप लोग दो और ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड याद रखिए। बीईटी ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड जो मिला है बियॉन्सी को, और ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड यह मिला है सचिन अवस्थी को। ठीक है, और यहाँ पर SDG special humanitarian action award जो कि मिला है सोनू सूद को। नेक्स्ट है, हाल ही में जीएस अमूर का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? गीतकार। आंसर क्या है? गीतकार। जीएस अमूर, जिनका वास्तविक नाम, असली नाम ओम प्रकाश था, इनका एक बहुत ही प्रसिद्ध गीत था इतनी शक्ति हमें देना दाता। इस गीत को आठ भाषा में ट्रांसलेट किया गया था। नेक्स्ट, किन्हें आरबीआई द्वारा अपने ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए चुना गया है? अमिताभ बच्चन को चुना गया है आरबीआई द्वारा। इस अभियान का लक्ष्य है खाता धारकों को धोखाबाजों से धोखा देने से रोकना, धोखाधड़ी से बचाव। और इसके लिए किन्हें चुना गया है? अमिताभ बच्चन को। ए बुकेट ऑफ फ्लावर्स पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं डॉक्टर कृष्णा सक्सेना और इस पुस्तक को लॉन्च किया है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। यह बुक इंपॉर्टेंट है friends, a bouquet of flowers, क्योंकि इनकी जो लेखिका है डॉक्टर कृष्णा सक्सेना, यह यूपी के लखनऊ से पीएचडी पाने वाली पहली महिला है। इन्होंने 1955 में यूपी के लखनऊ से पीएचडी किया था। अगले सवाल की ओर चलते हैं। हाल ही में सैयदा अनवारा तैमूर का निधन हो गया, वह किस राज्य की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री बनी थी? तो वह आसाम की महिला मुख्यमंत्री बनी थी। और यही देश की पहली मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी, पहली महिला मुख्यमंत्री। और असम के वर्तमान सीएम है सर्बानंद सोनोवाल।
हाल ही में असम के द्वारा पर्यटन संजीवनी योजना भी शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, किसने IIFL wealth Hurun India rich list 2020 में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा मुकेश अंबानी, रिलायंस कंपनी के मालिक Mukesh Ambani. FTII governing council के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? FTII film and television institute of India, इसके चेयरमैन बने हैं शेखर कपूर। ठीक है, अगला देखते हैं, किस राज्य ने गुंडा एवं सामाजिक गतिविधियां रोकथाम अधिनियम पारित किया है? तो यह अधिनियम गुजरात सरकार द्वारा पारित किया गया है। राज्य में बढ़ रहे गुंडा एवं सामाजिक गतिविधियों की रोकथाम के लिए। ठीक है, गुजरात से आप लोग एक और बात याद रखेंगे कि सोलर इंस्टॉलेशन में पहला रैंक गुजरात का है और गुजरात सरकार ने जल क्षेत्र में डेनमार्क के साथ एक समझौता ज्ञापन भी किया है। अगले सवाल की ओर, हाल ही में शेख सब अल अहमद अल सबा का निधन हो गया है, वह किस राष्ट्र के शासक थे? तो ये कुवैत के शासक थे। इन्हें डीन ऑफ अरब डिप्लोमेसी भी कहा जाता है। अब इनकी मृत्यु हो गई है तो इनके जगह पर कार्यभार संभालेंगे इनके भाई शेख नवाब अल अहमद। कुवैत की राजधानी Kuwait city, currency Kuwaiti dinar. Next, Bihar में राज्य विधानसभा चुनाव कितने चरणों में संपन्न होंगे? तो यह तीन चरणों में संपन्न होंगे, 28 अक्टूबर, 3 नवंबर और 7 नवंबर को, और चुनाव की काउंटिंग होगी 10 नवंबर को। ठीक है, किसने हाल ही में भारतीय खेल प्राधिकरण का नया लोगो लॉन्च किया है? तो यह खेल मंत्री किरण रिजिजू द्वारा लॉन्च किया गया है। और इन्होंने अभी हाल ही में दिव्यांग योद्धा साइकिल रैली का भी उद्घाटन किया है। किरण रिजिजू ने ही इसका भी उद्घाटन किया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एकीकृत भूमि रिकॉर्ड प्रबंधन के लिए वेब पोर्टल धरनी लॉन्च किया है? तो यह पोर्टल तेलंगाना सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। जो भी लैंड्स के रिकॉर्ड होते हैं उनको मैनेज करने के लिए यह पोर्टल धरनी पोर्टल लॉन्च किया गया है तेलंगाना सरकार के द्वारा। किनको गृह सचिव के पद के लिए दो साल के लिए विस्तार मिला है? तो हाल ही में अजय कुमार भल्ला को गृह सचिव के पद के लिए दो साल का विस्तार मिला है।
किस देश ने शंघाई सहयोग संगठन के न्याय मंत्रियों के आभासी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो यह भारत सरकार द्वारा किया गया है। वर्चुअल मीटिंग किसके द्वारा? भारत सरकार द्वारा शंघाई सहयोग संगठन की। शंघाई सहयोग संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? चीन के बीजिंग में। नेक्स्ट, ब्रह्मोस मिसाइल को संयुक्त रूप से भारत और किस देश के द्वारा डिजाइन, विकसित और निर्मित किया गया है? तो ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रूस के द्वारा विकसित किया गया है। और रूस ने अभी भारत के साथ मोटर ईंधन के रूप में प्राकृतिक गैस का उपयोग करने पर एक वेबिनार का भी आयोजन किया है। नेक्स्ट है, किस देश ने पीएम मोदी को देश की आबादी के 50 साल पूरे होने के समारोह में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है? तो यह बांग्लादेश ने किया है, अपने देश के आज़ादी के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में। और अभी बांग्लादेश ने एक no mask no service, no mask no service policy भी शुरू की है। बांग्लादेश ने अभी भारत के साथ, बांग्लादेश और भारत के बीच नौसैनिक अभ्यास बोंगो सागर का दूसरा संस्करण बंगाल की खाड़ी में आरंभ हुआ है। नौसैनिक अभ्यास बोंगो सागर कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में आरंभ हुआ है। नेक्स्ट है, किस, किसने हाल ही में डेनमार्क ओपन में महिला खिताब जीता है? तो यह खिताब जीता है Nozomi Okuhara, Japanese badminton player Nozomi Okuhara. अगला देखते हैं, किस देश ने छह साल बाद दक्षिण चीन सागर में तेल और गैस की खोज फिर से शुरू करने की घोषणा की है? तो यह फिलीपींस, फिलीपींस ने सोचिए कहाँ पे? दक्षिण चीन सागर में। कि क्या चीज का खोज? तेल और गैस की खोज। नेक्स्ट है, हाल ही में चंद्रशेखरन शिवशंकर का निधन हुआ, वह कौन थे? चंद्रशेखरन शिवशंकर यह भारतीय कलाकार थे। एक मैगजीन है चंदा मामा, उसमें एक बहुत ही फेमस कैरेक्टर है विक्रम बेताल, उनकी सारी पेंटिंग इन्होंने ही बनाई थी। विक्रम बेताल की सारी पेंटिंग चंद्रशेखरन शिवशंकर द्वारा बनाई गई थी, जिसके बाद ये बहुत ज़्यादा ही फेमस हुए थे। नेक्स्ट है, हाल ही में real estate developer Bengal Peerless ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? सौरव गांगुली। सौरव गांगुली अभी वर्तमान में बीसीसीआई के चेयरमैन भी हैं और इन्हें real estate developer Bengal Peerless का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है।
इसके साथ ही आप याद रखिए वेदांतु, जो कि एक ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आमिर खान। और मिंत्रा, जो कि शॉपिंग प्लेटफॉर्म है, इसकी ब्रांड एम्बेसडर है क्यारा आडवाणी। अगला देखते हैं, हाल ही में इसरो ने किस वर्ष अपना वीनस मिशन शुरू करने की घोषणा की? तो यह 2025 में किसके द्वारा किया गया घोषणा? इसरो के द्वारा वीनस मिशन को लेकर। इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु और इसके चेयरमैन है के सिवन। ठीक है, अगला, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एम एस धोनी का विकेट कीपिंग रिकॉर्ड किसने तोड़ा? तो यह ऑस्ट्रेलिया की महिला एलिसा हीली के द्वारा। एलिस, एलिसा हीली कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की महिला खिलाड़ी हैं और इन्होंने एम एस धोनी का रिकॉर्ड तोड़ा है। एम एस धोनी अभी सबसे अधिक आईपीएल मैच खेलने वाले खिलाड़ी बने हैं। उन्होंने अभी तक कुल एक सौ चौरानवे one ninety four match IPL match खेला है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में विजयवर्धन किस राज्य के मुख्य सचिव बने हैं? विजयवर्धन हरियाणा के मुख्य सचिव बने हैं। और अभी हरियाणा सरकार ने मोबाइल वाटर टेस्टिंग लैब की शुरुआत की है, इसे भी याद रखिए आप लोग। स्विट्जरलैंड में किस टेनिस खिलाड़ी ने अपने करियर का 150वां ग्रैंड स्लैम जीता है? तो ये हैं स्टेन वावरिका, स्विट्जरलैंड के स्टेन वावरिका। अगला, हाल ही में किसने ऑपरेशन मेरी सहेली शुरू किया है? तो यह दक्षिण पूर्व रेलवे द्वारा शुरू किया गया है ऑपरेशन मेरी सहेली। ऑपरेशन मेरी सहेली महिलाओं की सुरक्षाओं से संबंधित है। अगला, भारत ने किस देश के साथ C one thirty J super Hercules विमान के के लिए पुर्जों को खरीदने के लिए 90 मिलियन अमेरिकी डॉलर के रक्षा सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं? यूएस के साथ, भारत ने यूएस के साथ यह समझौता किया है। विमान का नाम C one thirty J super Hercules विमान, ठीक है, याद रखिएगा इसे आप लोग। और अभी अमेरिका ने अमेरिका ने भारत के साथ ऊर्जा और पर्यावरणीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक विधेयक भी पेश किया है। अगला, डीआरडीओ द्वारा परीक्षण की गई एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है? तो ये है रुद्रम वन। रुद्रम वन एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है। और अभी डीआरडीओ ने एक नाग मिसाइल का भी परीक्षण किया है और नाग मिसाइल है so anti tank guided missile है, ठीक है।
किस देश ने सर्कसों में धीरे धीरे जंगली जानवरों के इस्तेमाल पर रोक लगाने की घोषणा की है? तो ये फ्रांस के द्वारा किया गया है। फ्रांस ने सर्कसों में जो खेल तमाशे के लिए जानवरों का इस्तेमाल किया जाता है, उस पर बैन लगाने की घोषणा की है। अगला देखते हैं, भारत ने भूटान और किस देश के साथ विमानों के आवागमन के लिए एयर बबल व्यवस्था स्थापित की है? आंसर हो जाएगा केन्या। किसके बीच है एयर बबल व्यवस्था? भारत, भूटान और केन्या। केन्या की कैपिटल नैरोबी और भूटान की कैपिटल थिम्बू। हाल ही में किस दुपहिया वाहन ने बी एस धनोआ को स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? तो यह हीरो व्हीकल कंपनी ने पूर्व air chief marshal B S Dhanoa को स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है। हाल ही में वैभव शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो यह हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के नए डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए डिप्टी गवर्नर बने हैं M Rajeshwar Rao. Total deputy governor होते हैं चार, तीन और कौन कौन है देख लेते हैं। Michael Patra, M K Jain, B P Kanungo और चौथे हैं कौन? एम राजेश्वर राव। चारों नाम आप लोग याद रखेंगे। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो जे वेंकट रमू। जे वेंकट रमू को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ बनाया गया है तीन साल के लिए। Association of mutual funds in India के अध्यक्ष के रूप में किसे पुनः नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा नीलेश शाह, दोबारा से चुने गए हैं। और association of mutual funds in India यह सेबी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने नॉर्थ्रॉप ग्रुमन साइग्नस कार्गो अंतरिक्ष यान एसएस कल्पना चावला के नाम से लॉन्च किया है? तो यह नासा स्पेस एजेंसी के द्वारा किया गया है। NASA national aeronautics space agency और इसकी headquarter Washington DC. Discovering the heritage of Assam पुस्तक के लेखक कौन है? पद्मपानी बोरा। नाम याद रखेंगे, पद्मपानी बोरा बुक का नाम discovering the heritage of Assam. इस पुस्तक को लॉन्च किया है डोनर के मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। ठीक है, अगले सवाल की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? लुइस ग्लक। लुइस ग्लक को नोबेल पुरस्कार 2020 किसमें? साहित्य के क्षेत्र में प्रदान किया गया है। फ्रेंड्स, Nobel Prize 2020 का सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल से देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन के लिंक में भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, भारत किस एक्सप्रेसवे पर वन्य जीवों के सुरक्षित मार्गों के लिए पांच पशु ओवरपास का निर्माण करेगा? तो यह मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे पर किया जाएगा और इनके बीच की दूरी होगी 2.5 किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। विश्व बैंक के अनुसार वित्त वर्ष 2021 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कितने प्रतिशत की गिरावट आ सकती है? आंसर हो जाएगा 9.6। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात हो रही है किस ईयर के लिए? तो फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए, और यह वर्ल्ड बैंक के द्वारा कहा गया है। वर्ल्ड बैंक, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी और स्थापना 1944 में। ठीक है, अगला, किस देश ने हाल ही में हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? रूस ने किया है। मिसाइल का नाम जिरकॉन और यह मिसाइल रशियन आर्मी के द्वारा लॉन्च की गई है, परीक्षण की गई है। ठीक है, और मिसाइल की रेंज है 450 किलोमीटर, ये भी ध्यान रखेंगे। रूस की बात हो रही है तो रूस के पीएम हैं मिखाइल मिशुस्तिन और प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में जारी महिलाओं की आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में शीर्ष स्थान किस देश का है? तो इस रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर है, सेकंड है इंग्लैंड और थर्ड है भारत। हाल ही में नए श्रम सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा Apurva Chandra, new labour secretary. कौन है? अपूर्वा चंद्रा। फोर्ब्स 2020 की नवीनतम सूची के अनुसार दुनिया की सबसे अधिक भुगतान पाने वाली अभिनेत्री कौन है? आंसर हो जाएगा Sofia Vergara. Sofia Vergara Colombian American actress है और फोर्ब्स के अनुसार यह सबसे अधिक भुगतान पाने वाली अभिनेत्री हैं। भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क और व्याख्या केंद्र कहाँ विकसित किया जाएगा? तो यह गोवा में किया जाएगा, भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क। और अभी गोवा ने, गोवा सरकार ने आत्मनिर्भर भारत स्वयंभू कार्यक्रम की घोषणा की है। इसके साथ ही उन्होंने अभी उच्च शिक्षा में ई लर्निंग के लिए एक यूट्यूब चैनल दिस्तावो शुरू किया है। यूट्यूब चैनल दिस्तावो।
अगला देखते हैं, हाल ही में शस्त्र रामानुजन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? शस्त्र रामानुजन पुरस्कार से साई एरवा को, और यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो गणि-, गणित के क्षेत्र में, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में सदीर जापरोव किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? सदीर जापरोव कहाँ के? किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक, करेंसी किर्गिस्तानी सोम। नेक्स्ट है, हाल ही में संपन्न हुए फ्रेंच ओपन 2020 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो यह राफेल नडाल के द्वारा जीता गया है पुरुष एकल का खिताब फ्रेंच ओपन 2020 के लिए। और वही महिला एकल खिताब पोलैंड की इग स्वितेक ने जीता है, नाम इग स्वितेक। और इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में मोनिका सेलेस के बाद फ्रेंच ओपन जीतने वाली सबसे युवा महिला बन गई हैं। कौन? इग स्वितेक। और वही पुरुष एकल का खिताब इस बार किसने जीता है? राफेल नडाल, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा October monthly current affair part one का video. Part two October monthly current affairs आपको जल्द ही प्रोवाइड कर दी जाएगी। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि Incredible Success पर जब भी कोई वीडियो डाली जाए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिले। Okay friends, take care, bye.